Greetings in the name of the Lord Jesus Christ,
प्रभु यीशु मसीह के नाम में मैं आप सबका अभिवादन करता हूं
and good morning to everyone.
और सुप्रभात आप सबको।
This is a new day.
और ये एक नया दिन है
And let's begin this day by spending few minutes of silence in the presence of the Lord that we may hear the small still voice of God.
और होने दे आज की दिन की शुरुआत हम कुछ क्षण परमेश्वर की उपस्थिति में बैठकर शांति के साथ उसकी वाणी को सुनने के द्वारा करें।
We start meditating on a passage in the Gospel according to St. John chapter 13.
और याद अगर आपको होगा तो हम यूहन्ना रचित सुसमाचार उसके 13वें अध्याय के ऊपर अपने मनन को रखे हुए थे
And last Saturday was the first one.
और पिछले शनिवार को हमने पहले भाग को आपके सामने रखा।
See, this chapter, chapter 13 of John's Gospel, begins with the statement, having loved his own who were in the world, he loved them to the end.
और इसकी शुरुआत ऐसे होती है इस 13वें अध्याय की कि तो अपने लोगों से जो जगत में थे जैसा प्रेम वह रखता था अंत तक वैसा ही प्रेम रखा रहा।
Now look at our text,
और हमारे वचन की ओर हम देखें आज की सुबह
verses 34 and 35.
34वां और 35वां वचन।
A new command I give you,
एक नई आज्ञा मैं तुम्हें देता हूं कि एक दूसरे से प्रेम रखो, जैसे मैंने तुमसे प्रेम रखा है
love one another as I have loved you, so you must love one another.
वैसे ही तुम भी एक दूसरे से प्रेम रखो।
By this, all men will know that you are my disciples if you love one another.
यदि आपस में प्रेम रखोगे तो इसी से सब जानेंगे कि तुम मेरे चेले हो।
Now, notice the emphasis here.
और यहां पर आप देखें कि किस प्रकार किस बात के ऊपर ध्यान खींचा जा रहा है।
Love one another.
एक दूसरे से प्रेम बनाए रखो।
And it is so important for us to give attention when Jesus repeats something.
और ये हमारे लिए बहुत आवश्यक है कि हम उस बात पर ज्यादा ध्यान लगाएं जिस बात को यीशु दोहराता है।
Won't it be glorious if in our churches any criticism and any bitterness, any strife or any envy would be thrown out the window?
क्या ये अद्भुत और अच्छा नहीं होगा अगर हमारी कलीसिया में किसी भी प्रकार की कड़वाहट, किसी भी बात का मनभेद, किसी भी बात को लेकर लड़ाई या झगड़े को हम खिड़कियों से बाहर निकाल कर फेंक दें?
And our love will be evident.
और हमारा प्रेम एक दूसरे के प्रति दिखने पाए।
This is the whole matter that Jesus wants the disciples to know.
और ये वो पूरी बात है जो प्रभु परमेश्वर यीशु मसीह चाहता है कि चेले जाने।
The New Testament passage also says, love covers a multitude of sins.
और नए नियम का एक वचन इस प्रकार भी कहता है कि प्रेम कई प्रकार के पापों को ढांप लेता है।
Now that does not mean condone sin,
इसका मतलब ये नहीं है कि प्रेम पाप का स्वागत करता है,
but it means you will not pull down someone or spread one's sin all over.
लेकिन इसका मतलब ये है कि यदि कोई पाप करता है तो आप उस व्यक्ति के प्रति उसकी खिंचाई नहीं करेंगे और ना ही उसे नीचा दिखाने की कोशिश करेंगे।
The Lord does not criticize us.
और याद रखिए, परमेश्वर हमारी आलोचना नहीं करता,
He loves us.
वो तो हमसे प्रेम रखता है
He knows we are frail and dust.
और वो जानता है कि हम नाशवर हैं और मिट्टी से बने हैं,
He is compassionate and tender.
और वो तो दया करने वाला और नम्र परमेश्वर है
He is tender with everyone.
और वो हर एक के साथ नम्र बना रहता है।
His anger is only for a moment,
और याद रखिए, उसका क्रोध सिर्फ कुछ क्षण के लिए ही है,
but his love is everlasting.
लेकिन उसका प्रेम अनंत के लिए है।
It is only when a child gets stiff-necked that the Lord pull out his hand in chastisement.
और याद रखिए, ये तो तब ही परमेश्वर करता है या दंड देता है जब कोई बेटा या बेटी अपनी गर्दन पाप में अपनी गर्दन को नीचे नहीं झुकाना चाहता।
A mother doesn't spank her child because he is weak or stumbles.
और याद रखिए, एक माँ अपने बच्चे को कभी इसलिए नहीं मारती कि वो कमजोर है या लड़खड़ाता है,
Only when he is self-willed and wants his own way, the mother spanks him.
लेकिन माँ तो तब उस बच्चे को मारती है जब वो बिगड़ जाता है और अपनी इच्छा अनुसार बातों को करता है।
It is a sad thing about us who are evangelicals.
और ये हमारे बारे में जो इवेंजेलिकल्स हैं, ये एक दुखद बात है।
Evangelicals are those who hold on to the good teachings of Jesus and boast about it that we have the right doctrines.
और इवेंजेलिकल्स लोग वो समूह हैं जो प्रभु यीशु मसीह की शिक्षाओं के अनुसार चलते हैं और इस बात पर घमंड करते हैं कि प्रभु यीशु मसीह की सही शिक्षाएं उनके पास हैं।
Yes, it is true that we have the right doctrines.
और ये सही है कि हाँ, सच में सही सिद्धांत हमारे पास हैं
And we hold on to these true doctrines.
और हम इन सच्चे सिद्धांतों के प्रति सच्चे बने रहते हैं
And we are eager and zealous for service, but we manifest no true love.
और हम सेवा करने के लिए, कार्य करने के लिए तो तत्पर हैं, लेकिन उसमें सच्चे प्रेम को दिखाने में हम असफल रहते हैं।
And by this, all men will know that you are my disciples if you have love for one another.
और यहाँ पर वचन में इस प्रकार लिखा है, यदि तुम एक दूसरे से प्रेम रखोगे तो इस प्रकार से जगत ये जानेगा कि तुम मेरे चेले हो।
Now, we all sometimes bear a badge.
और याद रखिए, हम सब कई बार कई किस्म के थपकों को लगाते हैं या उपाधियों को लगाते हैं।
The badge of a disciple is love.
और याद रखिए, एक चेले की उपाधि ये है और वो है प्रेम।
Are you his disciple?
क्या आप प्रभु यीशु मसीह के चेले हैं?
Are you?
क्या आप उसके चेले हैं?
I'm not asking whether you are a believer or you are a Christian. No, these are not the questions.
और मैं ये नहीं पूछ रहा कि क्या आप विश्वासी हैं, क्या आप ईसाई हैं, ये सवाल नहीं है।
And if you are a disciple,
और अगर आप चेले हैं
there are certain things mark your life.
तो कुछ ऐसे चिन्ह होंगे जो आपके जीवनों में जरूर दिखेंगे।
So we will answer this question, are you a believer, on Thursday.
और हम इस प्रश्न का उत्तर कि क्या आप विश्वासी हैं, इस उत्तर को हम अपने मनन में जारी रखेंगे जो कि बृहस्पतिवार को होगा।
Meanwhile, give some serious thought about what I have shared.
लेकिन तब
How the world will know that you and I are disciples of Jesus Christ.
तक आप इस बारे में ज़रूर गंभीरता से सोचें कि कैसे संसार को ये पता चलेगा, ये संसार देखेगा कि आप और मैं प्रभु यीशु मसीह के चेले हैं।
In the first century, in the beginning of the church, that's how the world began to discuss about Christians.
और पहली सदी में इसी प्रकार से संसार ने कलीसिया और चेलों के बारे में बात करनी शुरू की
Here, look how these Christians are loving each other.
कि देखो कैसे ये मसीही आपस में कितना प्रेम बनाए रखते हैं।
Let the world see, the world around us sees how we as followers of Jesus Christ, love each other.
और होने दे संसार हमारे जीवनों से देखने पाए कि कैसे हम एक दूसरे से प्रेम रखते हैं।
Lord, I thank you for this wonderful teaching.
और धन्यवाद पिता परमेश्वर इस अद्भुत शिक्षा के लिए।
But no matter how much we try, we cannot do it in our strength or wisdom.
और ये मायने नहीं रखता हम कितना भी ताकत, शक्ति और सामर्थ्य लगा लें, लेकिन हम अपने सामर्थ्य में ये नहीं कर सकते।
We need the Holy Spirit.
हमें तो पवित्र आत्मा की आवश्यकता है।
It is the Spirit of God who pours out into our hearts the love of God.
और ये तो परमेश्वर की आत्मा है जो हमारे हृदयों में उसके प्रेम को भरती है।
He not only fills us with your love,
और ना केवल वो अपने प्रेम से हमें भरता है,
but then He also enables us to manifest that love.
लेकिन वो हमारी सहायता भी करता है कि हम उस प्रेम को दिखाने पाएं।
So, Holy Spirit, we want you.
और इसलिए पवित्र आत्मा, हमें आपकी आवश्यकता है।
We seek you.
हम आपको निहारते हैं।
And the Lord God Almighty,
और हमारे स्वर्ग पिता सर्वशक्तिशाली परमेश्वर,
let your people display that genuine love as you require.
होने दे तेरे लोग उस सच्चे प्रेम को दिखाने पाए जिसकी आवश्यकता है।
In Jesus' name.
यीशु के नाम में आमीन।
Amen. God bless you.
परमेश्वर आप सबको आशीष दे।
This is a great day.
एक महान दिन है।
Enjoy this day and live this day, showing to the world what genuine love is.
इस दिन का आप आनंद लें और सच में इस दिन को जिए, ये दिखाते हुए कि एक सच्चा प्रेम कैसा होता है।
Amen.
आमीन।